कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका confidence बिल्कुल चट्टान की तरह होता है। जीवन में कोई भी मुश्किल आए वो अपने confidence के साथ, अपने आत्मविश्वास के साथ उस समस्या का सामना करते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो छोटी सी बात पर घबरा जाते हैं, उनका आत्मविश्वास बिगड़ जाता है या गड़बड़ हो जाता है। आखिर किन स्थितियों में आत्मविश्वास गड़बड़ हो जाता है? देखिए, kundli में अगर चंद्रमा प्रमुख ग्रह हो जाए तो आत्मविश्वास कम हो जाता है, क्योंकि चंद्रमा जो है वो एक सॉफ्ट प्लेनेट है और चंद्रमा अगर kundli में बहुत ज्यादा प्रभावशाली होगा तो आपके अंदर सॉफ्टनेस आएगी, आपके विचारों में उतार चढ़ाव पैदा होगा और ऐसी दशा में आपका आत्मविश्वास कमजोर होगा। आपका जो मन होगा वो बहुत मजबूती से सामने नहीं खड़ा हो पाएगा और मन के कमजोर होने की वजह से आपका आत्मविश्वास भी कमजोर होगा। सूर्य और मंगल दोनों कमजोर हो जाएं तो भी व्यक्ति का आत्मविश्वास कमजोर हो जाता है, क्योंकि सूर्य और मंगल दोनों अग्नि के ग्रह माने जाते हैं और सूर्य मंगल अगर दोनों कमजोर हो जाएं तो व्यक्ति के अंदर साहस कमजोर हो जाता है। kundli में अकेला सूर्य प्रबल हो जाए तो व्यक्ति बहुत साहसी, बड़ा कॉन्फिडेंट होता है, लेकिन सूर्य और मंगल अगर दोनों कमजोर हो जाएं तो व्यक्ति को डर लगता है, व्यक्ति को रिस्क लेने में, आगे काम करने में, अपनी बात को रखने में एक भय का अनुभव होता है। जो confidence लेवल है वो कमजोर होना शुरू हो जाता है। अगर अग्नि की राशियां गड़बड़ हो जाएं तो भी व्यक्ति का आत्मविश्वास कमजोर हो जाता है। मेष, सिंह और धनु ये अग्नि की राशियां हैं। अब मान लिया इन राशि में राहु बैठ गया या शनि बैठ गया, तो ऐसी दशा में भी आदमी का जो आत्मविश्वास है, जो confidence है, वो कमजोर हो जाता है। व्यक्ति साहस को आगे बढ़ा करके काम करने के बारे में विचार नहीं कर पाता और कमजोर आत्मविश्वास की वजह से गड़बड़ियां कर देता है। अगर किसी kundli में राहु का प्रभाव ज्यादा हो जाए तो ऐसी दशा में भी आत्मविश्वास कमजोर होता है, क्योंकि राहु क्या करता है कि साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, पांच दिन तो confidence बहुत अच्छा रखता है, लेकिन तीन सौ साठ दिन confidence को कमजोर कर देता है। यानी kundli में राहु का प्रभाव ज्यादा होने पर आत्मविश्वास के गड़बड़ होने की संभावना रहती है।
अगर खान पान दूषित हो और अशुद्ध हो तो ऐसी दशा में भी आत्मविश्वास कमजोर होता है। अगर आप बहुत अल्कोहल लेते हो, बहुत शराब पीते हो या बहुत नशा करते हो या बहुत ज़्यादा नॉनवेज फूड खाते हो, तो ऐसी दशा में kundli के जो निगेटिव प्लेनेट हैं, जो नकारात्मक ग्रह हैं, वो एक्टिव हो जाते हैं और आपका जो आत्मविश्वास है वो कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। अंधेरे घर में रहने से भी आत्मविश्वास कमज़ोर होता है। सूर्य की जो रोशनी है उसके अंदर बड़ी ताकत होती है। आप देखिए कि हमारी परंपरा में हर पूजा पाठ में, हर उपवास में सूर्य की उपासना करने की बात कही गई है कि और कुछ हो ना हो, कम से कम सुबह सूर्य को जल चढ़ाइए, ताकि सूर्य के कांटेक्ट में एक मिनट दो मिनट आप आएंगे तो आपको सूर्य की ऊर्जा मिलेगी और आपका आत्मविश्वास मजबूत होगा। लेकिन अगर आप अंधेरे घर में रहें जहां सूर्य की रोशनी ना आती हो, हर समय अंधकार में रहते हो, तो ऐसी दशा में डिप्रेशन की संभावना भी बनती है और ऐसी दशा में जो confidence है, जो आत्मविश्वास है, वो कमजोर होता चला जाता है।